कलेक्टरेट परिसर के अंदर दो आरोपियों ने शिक्षक की बेदम पिटाई कर दी है आरोप है कि सीधी के संजे गांधी कॉलज की सामने से आरोपियों ने गाड़ी में बैठा कर कलेक्टरेट लेकर आय थे। रजिस्टार ओफिस में ले चाकर पीरित की जमीन जबर्दस्ती रजिस्टरी करवाना चाहते थे पीरित के मना करने पर आरोपियों ने कलेक्टरेट परिसर ने ही जमकर पिटाई कर दी है जहां अब पीरित खायल अवस्था में जिला चिकित साले में भरती है पूरे मामले की पुलिस चार्च कर रही है वाइट विश्णु नारायन मिश्रा पीरित आज हमाँ पड़ोसी अपना के पनमार के बुपेन सुकला बिरेन सुकला तो कहिन भई यह एक ठे रेजिस्ट्री के गवाही करावएक है अपना के था हम कहिन चली करवाद है तो कहिन दू जन के तो उन्हों के दियान हमों दियान है तो हम कहें कि यह मनमावग चुकि सब गाउं के कहा थे कि बहुत सही आदमी नहीं आए हूँ तो हम कहें काहम रिजिस्ट्री कराई लाह थोड़ी कागज दिखाए दे तो जब हम नहीं दिखाए तो पहे जे रिजिस्ट्री लेखक रहे करा हैं हम दिखना हमारे जमीनों अपने नाम करा वर रहें तो हम कहने कि नकराओ हम तेहीं हमरे साथ तुमार पीट करें एक बज़े घटना आया और सबसे बड़ी वाद थी कि कलेक्टरेट रेजिस्टार आफिस के बाहर के घटना है पूरा कलेक्टरेट देखर रहा उनकर दमंग गई और एक है पहले वह बहुत आपराधित प्रवित्ति के लोग है हम रिपोर्ट करें गें त तो चुकि चोंट जादा रही तो वहां से हमका यहां भेज दे हैं जी हां हम यह कहा चाहिए थे कि हमरे साथ नयाय हो और इससे आपराधित प्रवित्ति के लोगन का जेल के अंदर हो चाहिए न की बाहर हो एक जन के भूपेन सुकला और इससा अक्षे कहा थे वो बिलकुल तो आपराधिक प्रवित्ति के हम सोचे नफसुधर के होई हैं ठीक है और उनके रिठे भाई बिरेन सुकला दोना जाए यह पनमार चोहान अन्टॉला के हैं उनके पिता जी के नाम साथ बिस्वनात है ऐसा कुछ नाम हमका ज्यादा डिटेल नहीं है जी हां